नमस्कार, स्वागत है आप सबका मेरे channel Bindas cooking with Ritu में। तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही बढ़िया fuljar soda, जिसे बच्चे बाज़ार जाकर बहुत मज़े से पीते हैं, जबकि उनका पानी या सोडा आपका हो या बर्फ़ उतनी हाइजीनिक नहीं होती और आप घर में इसे कितने आराम से बना सकते हैं, केवल अपने घरों में इस्तेमाल होने वाली चटनी हमें चाहिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल के अंदर एक चम्मच के लगभग सब्जा के सीड जो है उनको पाँच मिनट तक के लिए सोख करके रख देंगे। पाँच मिनट के अंदर ही ये बहुत ज़्यादा फूल जाएँगे, लेकिन ये पूरी तरह ऑप्शनल है। अगर आपके बच्चों को सब्जी के सीड पसंद हो तब आप डालिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। वैसे तो रियली में fuljar soda इसके बिना ही बनाया जाता है। ये देखिए पाँच मिनट के अंदर कितनी अच्छी तरह से सोक हो गए हैं। अब हम fuljar soda बनाने की तैयारी करेंगे। आधा कप मैंने पुदीने के पत्ते लिए हैं और वन फोर्थ कप धनिए के पत्ते। चटनी में हम धनिया ज़्यादा डालते हैं और fuljar soda में पुदीना ज़्यादा डालते हैं। एक या दो हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, वन फोर टी स्पून मैंने इसमें काला नमक डाला है, आधा चम्मच मैंने इसके अंदर भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है, बिल्कुल एक चुटकी हींग डाली है, इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्वाद आएगा। एक चम्मच इसके अंदर हम चाट masala डाल देंगे। इसकी जगह आप जलजीरा पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसके अंदर तीन से चार बड़े चम्मच चीनी डाल देंगे, क्योंकि हम ये soda drink बना रहे हैं और सोडे में तो चीनी नहीं होती, तो इसके लिए बस हमें इसमें चीनी डालनी ज़रूरी है। साथ में हम इसके अंदर दो से तीन बड़े चम्मच नींबू का रस डाल देंगे और चार पांच बर्फ़ के टुकड़े डाल के इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। जो हम घर में चटनी बनाते हैं उसमें और इसमें सिर्फ यही डिफरेंस है कि इसके अंदर हमने चीनी ज़्यादा डाली है, उसमें हम चीनी नहीं भी डालते। ये देखिए एक पतली स्लरी सी बनकर तैयार होगी। अब हम इसे कांच के छोटे गिलासों के अंदर भर लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप कांच के छोटे गिलास के अंदर ही भरें, मैं भी आपको दिखाऊंगी। अब सबसे पहले गिलास में हम सोडा डालेंगे, साथ में हम डाल देंगे थोड़ी थोड़ी बर्फ़ और सब्जा के सीड जो पूरी तरह से ऑप्शनल है। इस तरह से बना हुआ fuljar soda बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। टेस्टी तो ये होता ही है, साथ में बहुत ज़्यादा डाइजेस्टिव भी होता है। और गर्मियों के अंदर पुदीना, नींबू, ये सब चीज़ें हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी हैं, तो बच्चे इसे बाज़ार जाकर पिएँ, इससे बेहतर है कि आप इसे घर में ही बनाइए, सस्ते में बन भी जाएगा, आप भी पीजिए और बच्चों को भी पिलाइए। रेसिपी आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बस अब हमें कुछ नहीं करना, इसके अंदर ये गिलास डाल देने हैं। बस यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि ये बाहर ज़्यादा जब ही आएगा जब हम सोडा जो है बिल्कुल फ्रेश लेंगे। अगर सोडा पुराना होगा तो ये उतनी जगह से उतनी तेज़ी से ये बाहर नहीं आएगा। ये देखिए एक सेकंड भी नहीं लगेगा और ये कितनी तेज़ी से बाहर आना स्टार्ट हो जाएगा। इसका ये सिर्फ एक रिएक्शन है, सोडे के अंदर हमने नींबू वाली चटनी डाली है, इस वजह से ये तेज़ी से बाहर की तरफ आता है। अगर आपके घर में छोटा गिलास ना हो तो बच्चों को इस तरह से जो ये बीकर टाइप होते हैं इनमें भी बहुत पसंद आता है। मैंने इसमें बर्फ़, सब्जा के सीड और ये जो चटनी हमने बनाई थी ये पैने डाल दी और बाद में हम इसमें सोडा डाल देंगे। इस तरह से हम बहुत ही बढ़िया fuljar soda बच्चों को घर में ही बनाकर दे सकते हैं, साफ़ सुथरा बना भी सकते हो और अपनी मर्ज़ी का सामान आप इसमें डाल सकते हैं। ये देखिए, आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।